1947 में जब इंडिया आजाद हो रहा था तो उनके सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। वो प्रॉब्लम थी सिटी ऑफ Khansaar. Khansaar के राजा वहां आते हैं और इंडिया के मैप से Khansaar का नाम मिटा देते हैं और वो सबको बहुत क्लियरली बोल देते हैं कि इंडिया के रूल्स Khansaar पे लागू नहीं होंगे, बल्कि Khansaar के सारे रूल्स इंडिया पे जरूर लागू होंगे। अब इतनी सी बात से आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये Khansaar जो जगह है वो कितनी ज्यादा पावरफुल है। यहाँ तक कि जब ब्रिटिशर्स इंडिया आए थे उन्होंने लगभग सारे के सारे इंडिया को कब्जा कर लिया था। जब वो Khansaar गए तो वहां पे उन लोगों को बहुत बुरी तरीके से हार मिली थी। Khansaar अपनी ताकत को बनाए रखने के लिए फियर को यानी डर को अपने हथियार की तरह इस्तेमाल करते थे। ये डर इतना था कि लोग Khansaar का नाम लेने से भी डरते थे। तो ये तो थी Khansaar की मूवी में बनाई हुई स्टोरी। Khansaar वैसे रियलिटी में गुजरात के पास कोई जगह नहीं है, ये जगह एक्चुअल में ईरान के एक सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में है और इसका नाम भी बिल्कुल ही Khansaar है। बट ये पूरी की पूरी स्टोरी बहुत ही ज्यादा रियल लाइफ स्टोरी से इंस्पायर्ड हो रखी है। मूवी में जो प्रभास का कैरेक्टर है वो अपने दोस्त के लिए कुछ भी करने के लिए रेडी होता है, इसीलिए उसका नाम salaar रखा गया है, जो कि पर्शियन एम्पायर से इन्फ्लुएंस होके किया गया है, जहां पे इस वर्ड का मतलब होता था आर्मी कमांडर या फिर कमांडर इन चीफ, जो कि मिलिट्री में सबसे ऊपर वाली रैंकिंग में आता था और ऑफकोर्स अपने किंग के लिए या सुल्तान के लिए जो भी करना पड़े वो करता था। जैसे मूवी में महमूद गजनी और चंगेज खान की बात की जाती है। खान एक बहुत ही बड़ा लुटेरा था जिसने हमारे इंडिया के सोमनाथ टेम्पल को लूटा था और वहां से बहुत सारा सोना वो अपने पास ले गया था। चंगेज खान को तो दुनिया में बहुत ज्यादा पावरफुल माना जाता था क्योंकि उसके पास दुनिया का सबसे बड़ा कंटिग्यूअस एम्पायर था, जिसका मतलब एक ऐसा एम्पायर जो कि लैंड से लैंड जुड़ा हुआ हो, कहीं से ब्रेक ना हो बीच में। और इन्हीं का रेफरेंस लेके बताया जाता है कि Khansaar के लुटेरे इनसे भी ज्यादा खूंखार और ताकतवर थे। मूवी के अंदर एक मन्नार ट्राइब को दिखाया गया है, एक शौर्यांगा ट्राइब है और साथ ही साथ एक घनियार ट्राइब को भी दिखाया गया है। यानी मेजरली इन तीन ट्राइब्स को दिखाया गया है जो कि मिलके आपस में काम किया करते थे और कुछ ये ईगल और बुल जैसे फिगर्स को ये अपने भगवान की तरह देखते थे। अब ये चीज भी काफी हद तक रियल लाइफ से ही इंस्पायर्ड है। हमारे हिंदू कल्चर में एनिमल्स को भगवान की तरह देखना तो नॉर्मल बात है ही, बहुत सी ऐसी छोटी छोटी ट्राइब्स भी हैं जो कि एनिमल्स को सिंबलाइज करती हैं। और बाहर भी अगर हम नॉर्स माइथोलॉजी की बात करें जिसमें थॉर भी आता है, इसमें भी वुल्फ को काफी ज्यादा सिंबलाइज किया गया है। अफ्रीकन ट्राइब्स में भी कैटल का बहुत ज्यादा बड़ा रोल प्ले माना जाता है। इजिप्शियन कल्चर में भी अगर हम देखें तो बहुत से एनिमल्स को भगवान की तरह ट्रीट किया गया है। यहाँ तक कि चाइनीज कल्चर में भी ड्रैगन को वो एक तरीके से गॉड ही मानते हैं। Khansaar तो फिक्शनल है, बट क्या सच में ऐसी कोई जगह थी जो कि इंडिपेंडेंस के टाइम पे इंडिया का पार्ट नहीं थी? इंडिपेंडेंस के टाइम पे पाकिस्तान और बांग्लादेश इंडिया से अलग हुए थे। और जम्मू एंड कश्मीर के पास भी ऑप्शन था कि वो किसी एक जगह को चुन सकते हैं, इंडिया या पाकिस्तान को, और वहां के राजा महाराजा हरि सिंह ने इंडिया को चुना। हैदराबाद भी एक ऐसी जगह थी जो अलग से इंडिपेंडेंस चाहती थी, पर 1948 में मिलिट्री ने वहां पे एनेक्स किया था और इस ऑपरेशन से हैदराबाद को इंडिया का पार्ट बना दिया गया था और इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन पोलो। एक और ऐसी जगह थी जूनागढ़, जो कि शुरुआत में तो पाकिस्तान का पार्ट थी, बट बाद में उसको इंडिया का हिस्सा बना लिया गया था। मूवी में जो ये दिखाया गया है कि Khansaar को बिल्कुल कब्जा नहीं कर पाए थे ब्रिटिशर्स, ये भी काफी हद तक रियल लाइफ से ही उठाया गया है। जैसे मराठास ने ब्रिटिशर्स को बहुत समय के लिए बैकफुट पर रखा था, सिख एम्पायर ने भी ब्रिटिशर्स को बहुत ही तगड़ी फाइट दी थी। अवध की तो लोकल पॉपुलेशन ने ही बहुत ज्यादा अपोज किया था ब्रिटिशर्स को। और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की स्टोरी तो सबको ही पता है। हालांकि एक डिफरेंस ये है कि इन सारी ही जगह को ब्रिटिशर्स ने जैसे तैसे अक्वायर कर लिया था। मूवी में हाथ में पहने हुए कुछ ब्रेसलेट्स या कड़ों को बहुत ज्यादा पावर सिंबल्स की तरह शोकेस किया गया है और इसके भी आपको बहुत सारे रियल लाइफ सिग्निफिकेंस मिल जाएंगे। जैसे इजिप्ट में लोग इस तरीके के कड़े पहनते थे अपनी अमीरी दिखाने के लिए, अपने पैसे दिखाने के लिए। रोमन एम्पायर में मिलिट्री को रैंक करने के लिए इस तरीके के कड़े पहनाए जाते थे और यहाँ तक कि वाइकिंग्स भी इस तरीके के ब्रेसलेट्स पहनते थे अपनी बहुत ज्यादा बड़ी पावर दिखाने के लिए। साथ ही साथ ये भी दिखाया गया कि khansaar अपनी पावर बनाए रखने के लिए लोगों के दिल में डर बना के रखते थे और एक्चुअली ऐसा तो हर डिक्टेटर करता ही है। आज की डेट में इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल खुद किम जोंग उन ही है।